देखो जैसे हम लोग अब Conic Section में टेंजेंट के बारे में थोड़ा और सीखते हैं। क्या होता है देखो कि जैसे टेंजेंट्स की इक्वेशन स्लोप के टर्म में निकालते हैं Conic Section में, और कई जगह ये इक्वेशन बहुत फ़ायदेमंद होती है क्वेश्चन को शॉर्ट में करने के लिए, है ना। तो ये कॉन्सेप्ट हम लोगों को सीखना है, है ना, equation of tangent in terms of slope. इसका मतलब देखो ये हुआ कि अगर हमें टेंजेंट का स्लोप मालूम है तो उसकी इक्वेशन हम कैसे निकालेंगे, है ना। अगर हमें टेंजेंट्स का स्लोप मालूम है तो हम टेंजेंट की इक्वेशन कैसे निकालेंगे, ये इसका मतलब होता है। देखो ध्यान दो यहाँ पर, जैसे क्या होता है, सबसे पहले मान लीजिए मैंने एक सर्कल लिया, है ना। फॉर एग्जांपल देखो मैंने सर्कल लिया x square plus y square बराबर ए स्क्वायर, ये मैंने सर्कल लिया, ठीक है। और देखो उसके बाद मैंने क्या किया कि सर्कल एक लाइन मान लिया, है ना, let y equal to m x plus c be a line. मैंने एक लाइन मान लिया, एक सर्कल मान लिया, एक लाइन मान लिया, है ना। अब मैंने मान लिया, है ना, कि ये लाइन इस सर्कल की टेंजेंट है, ऐसा मैंने मान लिया। देखो जैसे ये हमें सर्कल दिया गया और ये लाइन दिया गया, तो मैंने मान लिया ये लाइन सर्कल की टेंजेंट है, है ना। मैंने मान लिया ये लाइन सर्कल की टेंजेंट है, है ना, be a line tangent to circle, है ना। मैंने मान लिया कि ये लाइन सर्कल की टेंजेंट है, ठीक। अब देखो क्या होगा, जैसे ये जो सर्कल मैंने लिया है इसका सेंटर क्या है, जीरो जीरो, और रेडियस क्या है बोलो, ए, है ना। इस सर्कल का सेंटर जीरो जीरो है और रेडियस है ए। अब देखो मैंने बताया था कि अगर कोई लाइन सर्कल को टच कर रही है तो इसका मतलब देखो इसका सेंटर क्या है, जीरो जीरो, तो सेंटर से ड्रॉप किया गया परपेंडिकुलर उसकी रेडियस के बराबर होगा, है ना। सेंटर से ड्रॉप किया गया परपेंडिकुलर सर्कल की रेडियस के बराबर होगा, ये मैंने मान लिया। देखो जैसे मैंने क्या किया, है ना, जीरो जीरो सेंटर है और देखो ये लाइन है, लाइन क्या है देखो, m x minus y plus c बराबर जीरो। देखो ये लाइन है, है ना, ये सेंटर है, ये लाइन है। अब मैं क्या करूंगा देखो इस सेंटर से इस लाइन पर परपेंडिकुलर ड्रॉप करूंगा, है ना। इस सेंटर से इस लाइन पर मैं परपेंडिकुलर ड्रॉप करूंगा, तो क्या होगा देखो परपेंडिकुलर कैसे ड्रॉप करते हैं, मैंने बताया था किसी पॉइंट से किसी लाइन पर परपेंडिकुलर ड्रॉप करने का मेथड क्या होता है बोलो, याद है क्या होता है बोलो।
देखो मॉड ऑफ x की जगह एक्स वन रखो, y की जगह वाई वन रखो, plus c upon under root x के कोफिशिएंट का स्क्वायर प्लस वाई के कोफिशिएंट का स्क्वायर, है ना। देखो सेंटर से इस लाइन पर परपेंडिकुलर ड्रॉप किया, ठीक है। इस परपेंडिकुलर को देखो ए के इक्वल कर दो, ए के, है ना, परपेंडिकुलर को रेडियस के इक्वल कर दो। देखो ये हमारी सर्कल की क्या है बोलो, रेडियस, ठीक है। अब देखो यहां से क्या होगा, ये हो गया mod of c upon under root one plus m square equal to a, ठीक है। देखो अगर हम मॉड को हटाएंगे तो क्या होगा, देखो c upon under root one plus m square बराबर प्लस माइनस ए, तो देखो c बराबर क्या हो गया, plus minus a under root one plus m square. देखो ये आ गया, है ना, मतलब ये c की वैल्यू आ गई। मतलब देखो अगर ये लाइन सर्कल को टच करेगी तो ये c की वैल्यू आएगी, मतलब ये कंडीशन होगी, है ना। अगर ये लाइन इस सर्कल को टच करेगी तो देखो ये c की वैल्यू आएगी। अब एक काम किया जाए, देखो ये c की वैल्यू इसी लाइन में पुट कर दी जाए, y बराबर mx प्लस सी था, ये c की वैल्यू पुट कर दो, तो y बराबर mx plus minus a under root one plus m square. देखो इसी को हम कहते हैं equation of tangent in terms of slope, है ना। इससे क्या फायदा होता है, इससे फायदा ये होता है कि अगर हमें स्लोप मालूम है तो हम टेंजेंट को निकाल सकते हैं। जैसे मान लो हमें कोई पॉइंट नहीं मालूम, कुछ नहीं मालूम, वो आपको सर्कल दे दे और टेंजेंट का स्लोप दे दे, एम दे दे, है ना। सर्कल देने का मतलब उसने आपको रेडियस दे दिया ए और एम दे दिया टेंजेंट का स्लोप, तो ए और एम यहाँ रखेंगे तो यहाँ से आपको टेंजेंट का इक्वेशन स्लोप के टर्म में मिल जाएगा, है ना। एम मालूम होना चाहिए और ए मालूम होना चाहिए, दो बातें मालूम होनी चाहिए, ए और एम, है ना। तो इससे ये फायदा होता है, कई बार ये लोग हमें सिर्फ स्लोप दे देते हैं और पूछते हैं कि भाई टेंजेंट का इक्वेशन क्या होगा। तो अगर हमें सिर्फ एम मालूम है और ए मालूम है तो हम टेंजेंट का इक्वेशन स्लोप के टर्म में निकाल सकते हैं। ध्यान दो, वही देखो हमने यहाँ पर किया, है ना। टेंजेंट का इक्वेशन देखो स्लोप के टर्म में यहाँ से हमने निकाल लिया, ठीक है। तो देखो ये सर्कल के लिए था कि अगर मान लो ये सर्कल है और ये लाइन है और हमें टेंजेंट का इक्वेशन स्लोप के टर्म में चाहिए, है ना, तो हमने यहाँ पर ये निकाल लिया। अब इस तरीके से हम सारे conic section में ही ये कॉन्सेप्ट करेंगे, जैसे पैराबोला में भी यही करेंगे, एलिप्स में भी यही करेंगे, हाइपरबोला। अब देखो जैसे मैंने क्या बताया था कि अगर कोई लाइन conic section को टच करती है तो उसका एक जनरल मेथड भी था। एक मेथड तो था कि भाई आप क्वाड्रेटिक बनाइए और डी को जीरो कर दीजिए, है ना, वो सब में लगता है। सर्कल में ये परपेंडिकुलर वाला मेथड भी लग जाता है, इसलिए देखो बल्कि सर्कल में ये आसान पड़ता है, तो सर्कल में हम लोग यही परपेंडिकुलर वाला मेथड ही लगा देते हैं कि सेंटर से ड्रॉप किया गया परपेंडिकुलर इक्वल टू रेडियस, ठीक है। तो इससे क्या फायदा होता है, सी मिलता है। सी की वैल्यू पुट करते हैं तो इक्वेशन ऑफ लाइन जो है वो टेंजेंट में चेंज हो जाता है ना। इसे हम कहेंगे क्या बोलो, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट, ठीक है, इन टर्म्स ऑफ स्लोप, है ना, स्लोप के टर्म में टेंजेंट का इक्वेशन, है ना, equation of tangent in terms of slope, है ना, इसको हम ऐसा बोलेंगे, ध्यान दो, ठीक है। अब देखो यही कॉन्सेप्ट हम लोग पैराबोला में भी और इलिप्स हाइपरबोला में भी करेंगे।